how probability helps expectations expectation yeah expected value basically average ही है यानि अगर मैं यूं कहाओ कि एक player है जिसकी के average जो है वो बन रही है 25 score तो हम यह घ्सकेक्ट करेंगे कि जो player है वो आज के match में जो score करेगा वो 25 करेगा ठीक है यानि एक जैसा concept हा रहा है लेकिन इसमें probability का क्या role है एक example से समझते हैं, एक player ही की example लेते हैं, ठीक है, फर्स करें, कोई XYZ player है, जिसने एक match में 2 score किया है, यह नि 4 consecutive matches में 2 score चला रहा है, ठीक है, और 2 consecutive matches में 5 है, और फिर last के 4 consecutive matches में 3 score किया है, ठीक है, तो इसकी क्या average बनी, यहाँ पर अगर मैं average लूँ, अगर यह एक population को represent कर रह होगा, इन तमाम का sum और divided by जो कुलतादाद है इसमें, population size यह आ जाएगा, ठीक है, तो इदे कि इन तमाम का sum बनता है, यह 2 plus 2 plus 2 plus 2, यह 8 बन गया, 8 में 10 एड़ करें, यह बन गया 18 और इसमें 12 एड़ करें, तो यह 30 बनता है, ठीक है, divided by total जो number है, यह observations है, यह 10 है, तो यह 3 answer आ रहे है, यह जो आ रही है, यह आ रही है, कि इसका 3 score होगा, ठीक है, यह अगर expect करेंगे, तो हम कैसे कर सकते हैं, अब expectation जो है, हमारी यह होगी, कि हम इन जो given हमारे पास information, इसको हम use करें, यह जैसे यह 2 है, ठीक है, 2 किती दफ़ा, अगर हम इसी concept को देखें, जो जो हम arithmetic mean का concept, ऐसी को देखें, तो 2 किती दफ़ा add हुआ था 4 time, ठीक है, 5 किती दफ़ा add हुआ था 2 time, तो मैं इनको just sum की form में, इनको product form में लिख दूँ, 3, 4 time add हुए है, और divide कर दूँ इनकी जो कुलतादाद है, यहां तक तो बिलकुल यह same concept आ रहा है, ठीक है, अब इसमें, मैं यहां पर यह लिख सकता हूँ कि 2 multiply by 4 over 10, ठीक है, मैं तब break कर रहा हूँ में, 3 terms में इसको break कर रहा हूँ, 5 into 2 over 10, 10 हर number का divisor है, ठीक है, 3 into 4 over 10, ठीक है, अगर आप देखें तो यह हमारे पास 4 over 10 यह 2 over 10, यह probability है, probability क्या चीज़ होती है, अगर मैं A event की probability find करना चाहता हूँ, तो मैं इसके जो outcomes हैं, ठीक है, यह event के favor में, वो लिखूँगा उपर, और नीचे divide करूँगा, तमाम जो possible outcomes हैं, अब इस event में 10 match थे, ठीक है, तो all possible outcome 10 है, out of 10, 4 matches में से 2 score की, यहनि 2 जो event है, उसकी जो probability है, वो उससे multiply हो रही है, 5 की 5 से, जो उसकी probability 5 की बनती है, वो उससे multiply हो रही है, ठीक है, इस तरह से यह जो में बात कहना चाहरा हूँ, तो देखें, वो ही concept आ रहा है, कि यहां पर probability जो है, हमारी जो, यह sum करने की जो property है, उसको, मतलब जो multiply में हम, जो यह 2 over 10 लिख रहे हैं, यह basically probability ही है, ठीक है, जो कि हमारी जो, मुश्किल calculation है, उ expected value जो है, यह expectation जो होगी हमारी, वो बड़े असानी से निकाल सकते हैं, अब अगर यह number solve किया जाए, तो यह, मतलब 8 over 10 ही बनता है, ठीक है, यहां पर अगर आप देखें, तो यह 10 over 10 ही बनता है, ठीक है, और इसको अगर आप देखें, तो यह 12 over 10 बनता है, और इनके denominator से, मै numerator add हो, तो यह 30 over 10 means के 10 ही लिखा हुआ है, तो expected value भी वही आई है, जो average थी, वही concept है, तो इन example से जो हम, जो probability हम देख सकते हैं, कैसे expectation को calculate करने में help कर सकती है, वो हम इन example से जो है, बड़े असानी के साथ समझ सकता है, इसी तरह एक और daily life का problem है, कि एक investor है, ठीक है, जिसने के stock market में, जो है, वो अपने पैसे जो है, इनवेस्ट किया है, ठीक है, अब उसको जो return मिल रहा है, उसकी जो information हमें मिली है, वो मैं आप से जो है, वो शेयर कर रहा हूँ, probability की sense में, चुकि उस ते 100, आप समझने के 100 days का एक record जो हमें provide किया है, तो उस लिहाज से return में, उसे 5% return जो मिला है, ठीक है, वो 20%, मतलब total का 20% है, अगर total 100 है, तो उसका 20% जो investment हुई है, इसकी 20% days में, उसको 5% return में मिले है, ठीक है, ठीक है जी, जो return का rate होता है, वो 5% में मिला है, 10 जो percent में इसको मिला है, वो 25% investments में मिला है, ठीक है, इसी तर 15% return मिला है, उसे 30% में, ठीक है ज इसी तरह 20 जो 20 का return मिला है उसे वो 15% investments में मिला और 40% का return जो से मिला वो 10% investments में मिला हम यहां से क्या expect कर सकते हैं कि उसकी expectation क्या है मतलब next अगर वो invest करता है next तो उसकी expected value होगी कि वो अब कितना invest उससे return कितना मिलेगा ठीक है उसके लिए 5 को उसकी probability से 0.2 से multiply करेंगे 15 को उसकी probability 0.30 से multiply करेंगे 20 को उसकी probability 0.15 से multiply करेंगे और 40 को उसकी probability 0.10 से multiply करेंगे तो जब इन तमाम probabilities को multiply करते हैं यहाँ पर answer 1 आ रहा है यह हमारे पास 2.5 आ ज़े गा ठीक है जी और यह हमारे पास आ जाता है, 4, तो यह overall जो return बना percentage की है, 15% का, मैंने percentage का symbol नहीं लिखा लेकिन मैं नंबर की sense में बता रहा हूँ, तो इस तरह से वह expect कर सकता है, जो उसकी next investment होगी, उसमें जो return मिलेगा, वो कितना होगा, वो 15% का हो सकता है, तो इस तरह से आप daily life की example से help करती है,